Hello friend, today we will discuss about second type of dynamic routing protocol, that is EIGRP. मैं dynamic routing start किया था, उसके बाद dynamic routing में आपको rip का वर्जन वन और टू दोनों पढ़ा चुका था। उसके बाद मुझे कुछ पर्सनल प्रॉब्लम हो गई थी जिसके वजह से वीडियो मैं नहीं बना पाया था। मैंने आपको बताया था कि जो कंटिन्यू करूंगा तो मैं EIGRP से कंटिन्यू करूंगा और आज हम EIGRP ही देखेंगे। आज स्टार्ट करूंगा, उसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, फिर हम लोग autonomous system के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, फिर देखते हैं कहाँ तक जाता है। वीडियो भी ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे चीज़ों को। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड अपना टॉपिक EIGRP। ये आपका dynamic routing का सेकेंड टाइप का dynamic routing protocol है, right. EIGRP stand for enhance enhance interior gateway routing protocol. EIGRP stand for enhance interior gateway routing protocol. देखो EIGRP के बारे में जो सबसे फर्स्ट पॉइंट रहेगा, राइट, सबसे पहली चीज आपको पढ़ना कुछ इस तरीके से है। प्रोटोकॉल जो भी आपसे इंटरव्यूअर कभी कभी ऐसे भी पूछता है what is EIGRP, तो जब कोई ऐसे आपसे पूछे कि what is EIGRP, तो आप EIGRP के बारे में जो बेसिक चीज़ें हैं, ये क्या AD value use करता है, कौन से लेयर की प्रोटोकॉल है, ये सब चीज़ें के बारे में आप बताओगे। It is a distance advance distance vector routing protocol, ये सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें आप देखो, मैं डिस्कस कर देता हूँ पॉइंट बाय पॉइंट, पाँच छः पॉइंट होगा यही कुछ। तो सबसे पहला जो पॉइंट है EIGRP का ये है कि EIGRP is a advanced distance vector routing protocol. Advanced distance vector routing protocol है। क्या मतलब हुआ इसका advance distance vector routing protocol का? तो ये जो EIGRP है ना, ये आपका कॉम्बिनेशन है स्टेट वेक्टर, जो मैंने rip पढ़ाया था आपको, rip कौन सा वेक्टर था? Distance vector routing protocol, right. RIP stand for routing information protocol. कौन से लेयर की प्रोटोकॉल थी? लेयर सेवन की प्रोटोकॉल, राइट। तो ये सब चीज इंफॉर्मेशन आपको rip के बारे में अगर कोई पूछे तो ऐसे जैसे बताओगे वैसे EIGRP के बारे में पूछेगा तो वैसे बताओगे। तो EIGRP जो है वो कॉम्बिनेशन है distance vector को का और जो सेकेंड टाइप का राउटिंग प्रोटोकॉल है link state का, राइट। तो जो भी प्रॉपर्टी मैंने आपको distance vector में बताया था उसकी कुछ प्रॉपर्टी यूज करता है और कुछ प्रॉपर्टी link state का यूज करता है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, distance advance distance vector routing protocol. इसका मतलब क्या हो गया, Distance vector plus link state, दोनों का कॉम्बिनेशन है, राइट, EIGRP। इसीलिए इसी इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, हाइब्रिड प्रोटोकॉल भी बोलते हैं। आप ये भी बोल सकते हो EIGRP is a hybrid routing protocol, right, because it is a combination of distance vector plus link state protocol, right. Distance vector में क्या होता था, डिस्टेंस का मतलब क्या होता था, डिस्टेंस का मतलब होता था, राइट, डिस्टेंस का मतलब होता था नंबर ऑफ होप्स, राइट, कितने होप्स अवे है उसी के बेसिस पे distance vector में बेस्ट पाथ सेलेक्ट किया जाता था, राइट। और डायरेक्ट वेक्टर का मतलब क्या होता था, डायरेक्शन, डायरेक्शन। नेटवर्किंग में डायरेक्शन का मतलब क्या होता है, next hop, next hop, okay. तो distance vector की क्या थी प्रॉपर्टी, जैसे सपोज करो कि मेरे पास एक टोपोलॉजी है कुछ इस तरीके से, ओके, ये जो लिंक है राउटर वन, राउटर टू और राउटर थ्री, राइट। यहाँ पे सपोज नेटवर्क ए चल रहा है मेरा, यहाँ पे नेटवर्क बी चल रहा है। तो अगर मैं इस पर rip चलाऊं, राइट, तो rip चलाऊंगा तो ये बेस्ट पाथ कौन सा होगा, नीचे वाला पाथ, राइट। नीचे वाले पाथ को यूज करके इंफॉर्मेशन भेजेगा राउटर वन राउटर थ्री को, और राउटर थ्री के थ्रू ये बी नेटवर्क में इंफॉर्मेशन पहुंचेगी। बट बेस्ट पाथ है कौन सा, ऊपर वाला, because ये सीरियल लिंक है, इसकी बैंडविड्थ क्या वन पॉइंट फाइव हंड्रेड, राइट। तो ऊपर वाला पाथ क्या है, बेस्ट पाथ है, बट ये कौन सा पाथ यूज कर रहा था, नीचे वाला। ये distance vector की डिसएडवांटेज थी एक, because ये क्या करता था, डिस्टेंस के बेसिस पे ही matric कैलकुलेट करता था। बेस्ट पाथ किसके बेसिस पे कैलकुलेट करता था, डिस्टेंस के बेसिस पे ही। ये जरूरी थोड़ी ना है जो डिस्टेंस शॉर्टकट होगा वो हमेशा अच्छा रास्ता ही होगा। सपोज ये आपका घर है, राइट, और यहाँ पे मार्केट है, ओके, मार्केट से आपका घर जाने का एक शॉर्टकट रास्ता है जो वन किलोमीटर पड़ता है डिस्टेंस, राइट, और एक अच्छा रोड गया हुआ है जो दो किलोमीटर पड़ता है, राइट। बट ये रोड क्या बीच में टूटा वूटा है, अच्छा नहीं है, और ये रोड अच्छा है, तो आप सब हमेशा आपके लिए ये रोड अच्छा तो ही ना होगा, ये रोड आपके लिए बेस्ट रोड है ना, बेस्ट पाथ है, because इसकी बैंडविड्थ ज़्यादा है, रोड अच्छी है, आपको जाने में टाइम इस रोड से तीस मिनट लगेगा और इससे एक घंटे लगेगा, राइट। तो कौन सा बेस्ट पाथ हुआ, नीचे वाला। बट अगर rip यूज करते हैं तो rip क्या करता है, ये देखता है कि नंबर ऑफ होप लिस्ट कहाँ पे है, उसके बेसिस पे, डिस्टेंस के बेसिस पे matric कैलकुलेट करता है और बेस्ट पाथ अपना सेलेक्ट करता है। तो ये डिसएडवांटेज था। तो ये EIGRP भी यूज करता है, नंबर ऑफ होप्स यूज करता है, बट वो matric कैलकुलेट करने के लिए नहीं। ये क्या करता था, distance vector में लिंक को यूज ही नहीं करता था, लिंक को यूज ही नहीं करता था, उसको rip को मालूम नहीं है कि कौन सा लिंक यूज हो रहा है कहाँ पे, वो सिर्फ और सिर्फ डिस्टेंस के बेसिस पे अपना बेस्ट पाथ सेलेक्ट कर लेता था। यही प्रॉब्लम था। तो इसमें क्या होगा, EIGRP में ये लिंक को यूज करके बेस्ट पाथ की सिलेक्शन होगी, matric कैलकुलेशन होगी। हम देखेंगे अभी आगे कि किस तरीके से matric कैलकुलेशन होती है EIGRP में, आप समझ जाओगे फिर। ओके, बट जो distance vector था उसमें लिंक को नहीं यूज करता था matric को कैलकुलेट करने के लिए, राइट। ये चीज मैंने आपको उस टाइम में बताया भी था। और जो link state है, link state को इसलिए बनाया गया था कि लिंक को भी यूज करो, बैंडविड्थ को यूज करो बेस्ट पाथ सेलेक्ट करने के लिए, राइट। इसी बैंडविड्थ के बेसिस पे बेस्ट पाथ सिलेक्शन होनी चाहिए, राइट। तो EIGRP is advance distance vector. और सेकेंड थर्ड थिंग क्या होगी इसके बारे में, EIGRP के बारे में, it is a classless routing protocol. It is a classless routing protocol. Classless routing protocol का क्या मतलब हुआ, ऊपर का मैं रब कर देता हूं, इसमें आपको कुछ नोट बनाने की जरूरत नहीं है, बस आप समझो। It is a classless routing protocol. EIGRP classless routing protocol है। क्या मतलब हुआ इसका, मतलब ये हुआ कि ये जो अपडेट भेजेगा, जैसे मेरे पास ये राउटर वन है और राउटर टू है, ओके, यहाँ पे सपोज नेटवर्क चल रहा है एक्स, राइट। तो ये अपडेट के थ्रू are to are one को बताएगा इस नेटवर्क के बारे में। तो इस नेटवर्क के साथ साथ अपडेट में इसका सबनेट मास्क भी भेजेगा। It always send subnet mask in the update, right. Update में ही हमेशा सबनेट मास्क भी भेजेगा, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, क्लासलेस राउटिंग प्रोटोकॉल। ये सब चीजें, छोटी छोटी चीजें आपको याद रखनी है, राइट। फोर्थ थिंग क्या होगी EIGRP के बारे में, AD for EIGRP is 90, right. और एक एक्सटर्नल रूट के लिए एडी होती है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी आपको बस ये देखना है EIGRP के लिए एडी अभी 90 होती है। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरीके से आप पढ़ते जाओ, सब कुछ समझ जाओगे, ओके। तो ये चार चीजें था जो आप समझ गए होंगे, ये बेसिक है, ये सब आप बोल सकते हो। इंटरव्यू में भी अगर आपसे पूछे what is EIGRP, तो क्या बोलोगे, EIGRP is a hybrid protocol या advance distance vector routing protocol, it is a layer three protocol, it is a classless protocol. Fifth fifth thing लिख लो यहीं पे, it is a layer three protocol, right. Layer three का प्रोटोकॉल है। अब fifth thing, six thing, EIGRP Packet are encapsulated with IP. IP के साथ EIGRP का पैकेट इनकैप्सुलेट किया जाता है, राइट, IP हेडर के अंदर में। अब क्वेश्चन ये हो सकता है कि IP को कैसे पता चलेगा कि ये पैकेट EIGRP का है? Valid question. IP हेडर को कैसे पता चलेगा, IP पर रिसीव करेगा, कैसे पता चलेगा कि ये पैकेट EIGRP का है? तो IP हेडर के अंदर में एक फील्ड होती है प्रोटोकॉल नंबर, उस फील्ड के अंदर में जो नंबर लगा रहेगा वो रहेगा 88। तो प्रोटोकॉल नंबर क्या होगा EIGRP का? 88, राइट। ये 88 प्रोटोकॉल नंबर दिखेगा, समझ जाएगा कि पैकेट कहाँ से आ रहा है, EIGRP से। ये पैकेट किसका है? EIGRP का। और लेयर 3 पे ही राउटर किसको हैंड ओवर कर देगा चेक करके, EIGRP को, राइट। ये भी आप समझ गए होंगे। अब ऑटो समरी, आप सबको मालूम होगा ऑटो समरी का मतलब, मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। तो EIGRP ऑटो समरी को भी सपोर्ट करता है। Now EIGRP also use hop count, hop count, but never calculate matric, right. Hop count का यूज करता है EIGRP भी, बट मैट्रिक कैलकुलेट करने के लिए नहीं। मैट्रिक कभी भी ये हॉप काउंट के बेसिस पे कैलकुलेट नहीं करता है। अब क्वेश्चन क्या आता है फिर, ये EIGRP हॉप काउंट को यूज किस तरीके से करता है, क्या यूज है यहाँ पे, ये चीज हम अभी डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पे EIGRP में जो मैट्रिक कैलकुलेट होगा, जो बेस्ट पाथ कैलकुलेट होगा, उसके लिए वो लिंक की बैंडविड्थ डिले को यूज करके करेगा। ये चीज आप देखोगे, ये मत दिमाग में रखना कि हॉप काउंट का यूज करता है तो EIGRP matric जिसका हॉप काउंट लिस्ट होगा वो बेस्ट पाथ हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा EIGRP में, राइट। वो rip था उसका, वही तो डिसएडवांटेज था जिसके वजह से ये प्रोटोकॉल को लाया गया था। ये एक सिस्को प्रोप्राइटरी राउटिंग प्रोटोकॉल था, बट सिस्को ने इसको बाद में ओपन स्टैंडर्ड डिक्लेयर कर दिया। बट अभी भी आपको दूसरे वेंडर के डिवाइस पे EIGRP नहीं दिखेगा, राइट, because इसके सारे फीचर को डिक्लेयर नहीं किया ओपन स्टैंडर्ड, इसीलिए सिर्फ सिस्को की डिवाइस पे ही दिखेगा आपको। और वैसे भी आप OSPF सब यूज होता है, ज़्यादा आपको EIGRP देखने को मिलता नहीं है। ओके, तो क्वेश्चन ये है कि EIGRP hop count का यूज कैसे करता है, राइट। तो देखो, सपोज कि मेरे पास router 1, router 2, router 3, router 4, router 5, right, R1, R2, R3, R4, R5, right.
और यहाँ पे मेरा एक नेटवर्क चल रहा है एक्स। ओके, ये राउटर 5 का रिस्पॉन्सिबिलिटी है राउटर 4 को बताना। अगर आप इस पे dynamic routing चलाए हो, dynamic routing क्या है? Dynamic routing ये है कि सारे राउटर पे आप एक प्रोसेस रन करते हो, राइट। उस प्रोसेस के हेल्प से ये अपनी राउटिंग टेबल को एक्सचेंज करता है, राइट, अपने नेबर के साथ, ये है ना। तो ये राउटर 5 की रिस्पॉन्सिबिलिटी है आर फोर को बताना नेटवर्क एक्स के बारे में, राइट। तो ये आर फाइव जब ये राउटर 4 को बताएगा तो होप काउंट क्या लग के जाएगा, वन, वन होप अवे है ना राउटर 4 से ये एक्स का नेटवर्क, राइट। और जब ये राउटर 4 राउटर 3 को बताएगा होप काउंट क्या लग के जाएगा, 2। राउटर 3 जब राउटर 2 को बताएगा तो क्या लग के जाएगा, 3। और जब आपका राउटर 2 राउटर 1 को बताएगा तो ये क्या हो जाएगा, होप काउंट 4, राइट। इस तरीके से होप काउंट यूज होता है EIGRP में। अब EIGRP में जो डिफाइन किया गया है होप काउंट बाय डिफॉल्ट वो रहता है आपका 100, राइट, 100। क्या मतलब है इसका कि जब भी अपडेट आएगा किसी भी नेटवर्क के बारे में, उसमें अगर होप काउंट 100 से लिस्ट होगा
तो ही उसको रिसीव करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, राइट।
अगर सपोज करो कि यहाँ पे 100 राउटर के बाद ये राउटर लगा रहता तो उसमें अगर एक्स की इंफॉर्मेशन आती EIGRP से, राइट, तो क्या लग के आती, 101 हो जाता। तो 101 हॉप जो अवे है नेटवर्क उसके इंफॉर्मेशन को कभी रिसीव नहीं करेगा राउटर, राइट। EIGRP में इस तरीके से हॉप काउंट का यूज होता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे डिफाइन कर दूं राउटर 1 पे होप काउंट 3, राइट, EIGRP में मैंने डिफाइन कर दिया होप काउंट 3, तो अब ये, ये अपडेट आएगा तो ये क्या लग के आएगा अपडेट में, एक्स की इंफॉर्मेशन जब आएगी तो अपडेट में होप काउंट क्या लग के आएगा, 4। जब राउटर 1 इसको रिसीव करेगा EIGRP में, सबसे पहले वो यही चेक करेगा कि इसमें होप काउंट क्या लग के आ रहा है, क्या होप, होप काउंट उससे लिस्ट लग के आ रहा है जो मेरे EIGRP में डिफाइन किया हुआ है। तो EIGRP में कितना डिफाइन किया हुआ है, 3, 3 से लिस्ट नहीं है तो ये पैकेट को क्या करेगा, नहीं रिसीव करेगा, ड्रॉप कर देगा। तो इस तरीके से होप काउंट का यूज होता है EIGRP में। ओके, पाथ को सेलेक्ट करने के लिए होप काउंट का यूज नहीं होता है EIGRP में। होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा, इसमें कुछ भी नहीं है, ऐसे होप काउंट लग के आता है। तो मतलब ये हुआ कि EIGRP में जो डिफाइन किया हुआ है होप काउंट, उससे अगर लिस्ट होप काउंट लग के आ रही है तभी वो पैकेट को रिसीव करेगा, अदरवाइज वो ड्रॉप कर देगा पैकेट को। इस तरीके से EIGRP hop count को यूज करता है। Okay, now now it is a IGP protocol. Protocol मतलब क्या हुआ, IGP protocol, interior gateway protocol का मतलब ये हुआ कि ये विद इन AS काम करता है, विद इन AS काम करता है। AS, AS stand for autonomous system, right. Autonomous system within AS काम करता है। ये autonomous system क्या है, autonomous system क्या है, आप इसको गाइस अच्छे से समझो। ये आपको बहुत जगह से इंटरव्यू में भी पूछेगा, आपको कभी कभी क्वेश्चन में भी एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो वहां भी आपको क्वेश्चन आएगा इसे घुमा फिरा के, तो कंफ्यूज मत होना, इसको अच्छे से समझ लो आज कि एएस है क्या, autonomous system है क्या। ये एक डोमेन है, domain, domain means area, area एक एरिया है। अब देखो एक चीज बताओ कि एक सोसाइटी में अगर दस लोग रहते हैं, राइट, एक सोसाइटी है जिसमें दस लोग रहते हैं, उस सोसाइटी का जो पॉलिसी होगा, जो रूल होगा, जो रेगुलेशन होगा, जो डिसिप्लिन होगी, वो सबके लिए सेम होगी या डिफरेंट होगी? सेम होगी सबके लिए। सपोज कि एक सोसाइटी है Vivek society, right, Vivek society, right. इस सोसाइटी में लाइट बिल, वाटर सप्लाई की बिल, जो भी इसका रूल एंड रेगुलेशन है वो क्या रहेगा, सबके लिए सेम रहेगा। ये तो क्या एक सोसाइटी क्या है, एक डोमेन है। उसी तरीके से नेटवर्किंग में क्या है, एएस एक डोमेन है, राइट, एक डोमेन है। तो उस डोमेन के अंदर में जितने भी राउटर रहेगा उसके लिए जो राउटिंग पॉलिसी होगी वो सबके लिए क्या होगी, सेम होगी। राउटिंग पॉलिसी सबके लिए क्या होगी, सेम होगी। जैसे सोसाइटी के साथ हो रहा था वैसे ही। अब देखो दो बंदा, दो लोग हैं, मान लो दो लोग हैं, दोनों को आप कैसे बोलोगे कि सेम ही सोसाइटी से बिलोंग करता है? अगर दोनों विवेक सोसाइटी से बिलोंग करता है तो आप क्या बोलोगे कि दोनों सेम सोसाइटी से बिलोंग करता है। उसी तरीके से राउटर का, का एक एएस नंबर होता है, राइट, एएस नंबर, राइट। उसी नंबर को देख के आप क्या बोलोगे कि ये दोनों राउटर सेम ही एएस से बिलोंग करता है। सपोज ये एएस नंबर यूज कर रहा है टेन और ये यूज कर रहा है टेन और ये यूज कर रहा है ट्वेंटी, राइट। तो क्या बोलोगे आप कि ये जो दो राउटर है, राउटर वन और राउटर टू, ये दोनों राउटर सेम एएस से बिलोंग करता है। क्या ये राउटर सेम एएस से बिलोंग करता है? नहीं, ये तो डिफरेंट एएस नंबर यूज कर रहा है, राइट। जैसे विवेक नाम था ना सोसाइटी का, उसी तरीके से ये एएस का क्या है, नंबर है टेन। मतलब इस टेन एएस के अंदर में जितने भी राउटर रहेगा उसके ऊपर जो राउटिंग पॉलिसी होगी वो क्या होगी, सबके लिए सेम होगी, डिफरेंट कुछ भी नहीं होगा। ओके, तो क्या होता है जब eigrp में आप जैसे दो राउटर है आपके पास, राइट, आर वन और आर टू, इस दोनों राउटर पे अगर आप ये राउटिंग प्रोटोकॉल रन करते हो eigrp, राइट, तो ये क्या करेगा, पहले नेबर बनाएगा by sending a hello packet, right. ये सब चीज हम देखेंगे, हेलो पैकेट सेंड करेगा उससे नेबर। अब हेलो पैकेट के अंदर में कुछ इंफॉर्मेशन होगी, उस इंफॉर्मेशन को मैच करेगा, उस इंफॉर्मेशन को मैच करके क्या करेगा, ये डिसाइड करेगा कि हम दोनों नेबर बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो उसी में, उसी हेलो पैकेट के अंदर में एएस नंबर होगी, so AS number must be same, AS number दोनों का सेम रहना चाहिए, राइट। जैसे अगर ये हेलो भेजा है तो इस राउटर का एएस नंबर दस और इस राउटर का भी एस नंबर 10, ये भी हेलो भेजा है। तो दोनों चेक करेगा कि दोनों जो राउटर है वो सेम ही एस में हूँ या डिफरेंट एस में है ये राउटर। ये क्या चेक करेगा कि are to जो है वो मेरे ही एस में है या बिलोंग करता है कोई और एस से। अगर कोई और एस से बिलोंग करता है तो मैं इसको नेबर नहीं बनाऊंगा, अगर सेम एस से बिलोंग करता है तो मैं इसको नेबर बनाऊंगा, राइट। तो इसीलिए एस का यूज होता है autonomous system का। EIGRP में ये चेक होता है एस मस्ट बी मैच, तभी आपका नेबर बनेगा। अगर EIGRP में नेबर बनाना है आपको राउटर को तो दोनों पे एस नंबर सेम रहनी चाहिए, के वैल्यू सेम रहनी चाहिए। वो चीज़ें हम और देखेंगे अभी आगे। आपको ये चीज़ समझ आ गया होगा कि autonomous system है क्या। autonomous system एक नंबर है भाई, एक डोमेन है, उस डोमेन के अंदर में जितने भी राउटर है उस राउटर पे सारे पे राउटिंग पॉलिसी क्या होगी, सेम होगी। Because EIGRP use कर रहा हूँ, EIGRP की जो राउटिंग पॉलिसी होगी वही ये भी यूज करेगा और वही ये भी यूज करेगा, राइट। तो इस तरीके से हम AS का यूज करते हैं। होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो AS नंबर की रेंज जो होती है 0 से लेके six double five three five तक होती है, राइट। AS की इसके बीच से कोई भी AS नंबर अपना वो यूज कर सकता है, राइट। ये रेंज है। अब देखो आर वन आर टू, यहाँ पे twelve dot one I P address है और twelve dot two I P address है, राइट। या आप इसको यहाँ पे जो I P address है वो है ए वन और यहाँ पे जो I P address है वो है ए टू, ओके। अब यहाँ पे एक नेटवर्क चल रहा है one seventy two dot one sixty eight dot one dot zero slash twenty four और यहाँ पे एक नेटवर्क चल रहा है one seventy two dot one sixty eight dot two dot zero slash twenty four, okay. ये एक सिनारियो है। अब इसमें मैं EIGRP किस तरीके से इनेबल करूंगा, राइट। तो देखो, अगर मैं, मुझे पहले ये बताओ कि अगर यहाँ पे मैं स्टैटिक राउटिंग इंप्लीमेंट करता इस सिनारियो में तो मुझे क्या सबका रिक्वायरमेंट क्या होती मेरी। एक तो अगर मैं राउटर वन को बताता कि बताना चाहता हूँ कि भाई 72 का नेटवर्क यहाँ पे है, राइट। मतलब यहाँ से अगर मैं पिंग करूँ तो यहाँ से पिंग हो जाए, उसके लिए अगर मैं स्टैटिक राउटिंग इंप्लीमेंट करूँगा तो मुझे क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, एक तो डेस्टिनेशन नेटवर्क, डेस्टिनेशन नेटवर्क चाहिए होगा, दूसरा डेस्टिनेशन सबनेट मास्क, राइट, और थर्ड चीज क्या होगा, नेक्स्ट हॉप, नेक्स्ट हॉप, यही ना बताऊंगा नेक्स्ट हॉप क्या होगा इसके लिए, आर वन के लिए are to. अब ये जो इंफॉर्मेशन है ये dynamic routing में कौन बताएगा, कौन बताता है dynamic routing में? राउटिंग प्रोटोकॉल, राउटिंग प्रोटोकॉल जो आप रन किए हो, राउटिंग प्रोटोकॉल जो आप रन किए हो वो सारी इंफॉर्मेशन इसके बारे में देगा। तो आर वन के लिए नेक्स्ट हॉप कौन रहेगा? ए टू। कौन बताएगा आर वन को? R two, right. R two के लिए नेक्स्ट हॉप कौन रहेगा? ए वन। कौन बताएगा are to को? आर वन, राइट। इस तरीके से नेक्स्ट हॉप अपने आप चेंज होता है ना dynamic routing में। rip के टाइम में मैंने ये सब डिस्कस किया था ना आपको, आपके साथ, राइट। तो इस तरीके अब देखो आप किस तरीके से इस सिनेरियो में dynamic routing जो EIGRP है उसको यहाँ पे रन करोगे, राइट। तो उसके लिए आप कमांड लिखोगे, सबसे पहला कमांड लिखोगे router EIGRP, right, router EIGRP और उसके बाद AS number. AS number suppose मैं 100 यूज कर रहा हूँ, 100, राइट। ये कमांड आर वन पे, आर वन पे चलेगा, राइट। क्या चलेगा? राउटर EIGRP 100। जैसे ये कमांड आप एंटर करोगे इस पे EIGRP process on हो जाएगा, चलने लगेगा। उसके बाद जो सेकेंड कमांड रहेगी आपकी वो रहेगी network command. Network network command में आप राउटर से डायरेक्टली कनेक्टेड नेटवर्क जो भी है आपका, ये नेटवर्क है एक 12 का नेटवर्क 12.0.0.0/8, तो नेटवर्क 12.0.0.0। और सेकेंड नेटवर्क क्या है, ये नेटवर्क नेटवर्क 172.168.1.0। और उसके बाद wild card mask, wild card mask ये क्या होता है? Wild card mask just opposite होता है सबनेट मास्क का। इसका सबनेट मास्क में लिखूंगा तो क्या होगा, 255.255.255.0। तो वाइल्ड कार्ड मास्क इसका अपोजिट 0.0.0.255। मैं इस पे एक वीडियो बनाऊंगा, अगर आपको यहाँ पे नहीं समझ में आएगा इसको आप छोड़ देना, मैं एक वाइल्ड कार्ड मास्क पे वीडियो बनाऊंगा, राइट। उसके बाद यहाँ पे आप वाइल्ड कार्ड मास्क दोगे और एंटर दबा दोगे, राइट। तो जैसे ही आप ये तीन कमांड चलाओगे ये राउटर क्या करेगा, हेलो पैकेट भेजना स्टार्ट कर देगा। कौन कौन से इंटरफेस से, जिस जिस इंटरफेस पे आप जैसे यहाँ पे नेटवर्क 12.0.0.0 कमांड चलाएंगे, ये राउटर चेक करने लगेगा क्या कि मेरे कौन से इंटरफेस पे 12.0.0.0 चल रहा है, उसको मिलेगा इस इंटरफेस पे, तो इस इंटरफेस से ये क्या करेगा, हेलो मैसेज भेजना स्टार्ट कर देगा, राइट। और दूसरा कमांड जब ये चलाओगे तो यहाँ से भी हेलो भेजना शुरू कर देगा, ओके। और इसी तरीके से इस राउटर पे are to पे क्या कमांड चलाओगे, राउटर EIGRP AS number, AS number देखो यहीं पे आप AS नंबर डालोगे। अगर आप यहाँ पे AS नंबर 100 डाले थे, आप कुछ अगर अलग डालते हो, दस, दस डाल देते हो, राइट, तो हेलो पैकेट जाएगा, उसमें जब ये हेलो भेजेगा तो उसमें AS क्या लग के जाएगा, 10। AS क्या हो जाएगा, मिसमैच, और ये दोनों राउटर कभी नेबर नहीं बन पाएगा। तो AS मस्ट बी सेम। जब आप इंप्लीमेंट करोगे EIGRP तो आपको बहुत केयरफुली AS नंबर आपको देना है, दोनों सेम रहना चाहिए, राइट। तो AS क्या दूंगा मैं, 100। उसके बाद क्या कमांड चलाऊंगा, नेटवर्क 12.0.0.0, और दूसरा कमांड क्या होगा, नेटवर्क ये 172.168.2.0 और उसका वाइल्ड कार्ड मास्क, राइट। तो ये कमांड चलाऊंगा तो यहां से भी ये क्या करेगा, हेलो भेजना शुरू कर देगा, राइट, हेलो। अब हेलो दोनों से एक्सचेंज होगा, उसके बाद उसकी जो कुछ पैरामीटर होगी जो चेक करेगा, दोनों पैरामीटर अगर मैच हो गया तो ये दोनों क्या बन जाएगा, नेबर। नेबर जब बन जाएगा उसके बाद क्या क्या होगा अब आगे देखोगे आप और अच्छे से। अभी आज के लिए ज़्यादा नहीं रखते हैं, इतना ही रखते हैं। आप आज क्या करना, पैकेट ट्रेसर के ऊपर में ये नेटवर्क लेके ये कमांड चला के आप इंप्लीमेंट करके देख लेना EIGRP। आप जब इतने कमांड चला दोगे दोनों साइड, यहाँ पे जो आपका पीसी लगा रहेगा उस पीसी से इस नेटवर्क के पीसी को पिंग करोगे, आपकी पिंग हो जाएगी सक्सेसफुली, राइट। अब आगे इसे और अच्छे से हम देखेंगे कल। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, वीडियो ज़्यादा बड़ा भी ना हो जाए, इसका भी ध्यान रखना है मुझे, ठीक है गाइस, बाय बाय। अगर आपको समझने में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो से उस चीज़ों को और ज़्यादा एक्सप्लेन करूं और अच्छे से समझा सकूं। देखो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अगर आज जितना पढ़ाया हूं उसको एक्सप्लेन करते करते मैं 3-4 दिन में भी पढ़ा सकता हूं, राइट। इसमें इसके पीछे भी बहुत कुछ है और मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा करता जाऊंगा, वीडियो इतनी लेंदी हो जाएगी फिर आप खुद देखने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहोगे। इसीलिए हम इस तरीके से बनाते हैं, पढ़ाता हूँ कि आपको समझ में भी आ जाए और वीडियो भी ज़्यादा लेंदी ना बने, ओके। बट आपको कभी भी लगे कि ये टॉपिक है जैसे AS हो गया उसके बारे में थोड़ा सा और डिस्कस कर दो, तो ये सब बता देना कमेंट में, मैं बना दूंगा अलग से वीडियो। वैसे मैं एक वाइल्ड कार्ड मास्क पे एक वीडियो और बनाऊंगा अच्छे से। ओके गाइस, बाय बाय, आज के लिए इतना ही रखते हैं।